Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग क्लास नाइन की जो NCERT Exemplar है इसके chapter number 1 number system की एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व करेंगे। Question number 4 is classify the following numbers as rational और इरैशनल विथ जस्टिफिकेशन। यहाँ पे हमें फर्स्ट में गिवन है कि स्क्वायर रूट ऑफ 196, ठीक है। यहाँ पे हमें बताना है कि ये जो नंबर्स यहाँ पे गिवन है वो रैशनल है कि इरैशनल नंबर है विथ जस्टिफिकेशन। ओके, तो यहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ 196 जैसे गिवन है तो it can be written as square root of 14 into 14, क्योंकि ये क्या होता है 14 का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आंसर आ जाएगा, 14 आ जाएगा, एंड 14 is, is a rational number. Okay, तो ये हमें क्या मिल रहा है, रैशनल नंबर मिल रहा है। सेकंड हमें गिवन है 3 अंडर रूट ऑफ एट, 18, ठीक है। तो यहाँ पे 3 and square root of 18 can be written as 9 multiply by 2। तो 9 किसका स्क्वायर होता है, 3 का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो 3 मल्टीप्लाई बाय 3, इसमें इसका अगर हम प्राइम फैक्टर्स करेंगे तो 9 के प्राइम फैक्टर्स, 18 के प्राइम फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, यहाँ पे 2 से किया तो 9 आ गया, देन 3 से किया तो 3 आ गया, एंड 3 से किया तो 1 आ गया। It means 3 का यहाँ पे पेयर बन रहा है, ठीक है। तो 3 एक बाहर निकल आया एंड ऑलरेडी हमारे पास में 3 पहले से ही हमें मल्टीप्लिकेशन में दे रखा था, ठीक है। बट अंडर रूट हमें 2 में मिल रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इसका पेयर नहीं बन रहा है। It means 9 root 2। अब रूट 2 क्योंकि एक इरैशनल नंबर है, it means यहाँ पे ये नंबर क्या हो गया, irrational number. Okay, so this is an irrational number. और हमें गिवन है स्क्वायर रूट ऑफ 9 अपॉन 27। तो यहाँ पे इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 9 और 27 can be written as 9 multiply by 3। तो 9 और 9 ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। स्क्वायर रूट में हमें क्या मिल रहा है, 1 बाई 3 मिल रहा है, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे इसको हम लिख सकते हैं 1 अपॉन स्क्वायर रूट ऑफ 3। अब square root, square root of 3 जो है वो एक इरैशनल नंबर है, ठीक है। तो it means ये हमें क्या मिल रहा है, एक इरैशनल नंबर मिल रहा है। नेक्स्ट फोर्थ में हमें गिवन है square root of 28 upon square root of 343। तो यहाँ पे square root of 28 can be written as 7 multiply by 4 upon square root of 343, it can be written as 7 multiply by 7 multiply by 7, क्योंकि ये क्या होता है, 7 का क्यूब होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 7 और 7 ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, ठीक है। स्क्वायर रूट ऑफ 4 की वैल्यू क्या होती है, 2 होती है, and square root of सेवन इंटू सेवन है, it means यहाँ से भी एक वन पेयर बाहर निकल आएगा, वन नंबर बाहर निकल आएगा, तो अपॉन सेवन, तो टू अपॉन सेवन ये हमारा क्या है, एक रैशनल नंबर है। ओके, क्योंकि टू एंड सेवन दोनों ही इंटीजर्स हैं एंड पी अपॉन क्यू के फॉर्म में है, तो ये हमें मिलना है एक रैशनल नंबर। फिफ्थ पार्ट में हमें गिवन है minus square root of zero point four. Okay, तो यहाँ पे इसको हम लिख सकते हैं minus point four can be written as four by ten. Okay, तो फोर का स्क्वायर रूट क्या निकलेगा, टू निकलेगा, बट यहाँ पे इसके जो प्राइम फैक्टर्स करेंगे तो टू इंटू फाइव यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ टेन मिलेगा। स्क्वायर रूट टेन जो है वो इरेशनल नंबर होता है, क्योंकि माइनस टू अपॉन इसके भी अगर हम फैक्टर्स करेंगे तो टू मल्टीप्लाई बाय फाइव आएगा। अगेन हमें ये, क्योंकि टू भी, टू का भी पेयर नहीं बन रहा है एंड फाइव का भी पेयर नहीं बन रहा है। ओके, तो ये हमें क्या मिल रहा है, एक इरेशनल नंबर ही मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक इरेशनल नंबर है। ओके, क्योंकि अगर देखिए यहाँ पे हमें अगर इसके, इसकी जगह पे पॉइंट फोर की जगह पे यहाँ पे हमें, अ, जी, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर गिवन होता, ठीक है, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर किसका होता है स्क्वायर, पॉइंट टू का होता है। ठीक है, क्योंकि point two into point two करते हैं तो यहाँ पे वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर होती है। ओके, तो इसका स्क्वायर रूट निकल सकता था पॉइंट टू अगर होता तो हमें एक रैशनल नंबर मिलता, क्योंकि point two can be written as यहाँ पे टू बाय टेन के फॉर्म में लिख सकते हैं, मीन्स वन अपॉन फाइव के फॉर्म में लिख सकते हैं, जो कि एक रैशनल नंबर मिलता। बट क्योंकि हमें यहाँ पे पॉइंट फोर गिवन है तो point four means four by ten. Okay, तो फोर का तो स्क्वायर रूट निकल आया टू, बट टेन जो है क्योंकि स्क्वायर रूट के अंदर है और इसलिए हमें क्या मिल रहा है, एक इरेशनल नंबर यहाँ पे मिल रहा है। ओके, सिक्स में हमें गिवन है square root of twelve upon square root of seventy five. Okay, तो square root of ten, square root of twelve can be written as four multiply by three and square root of seventy five can be written as five into five into three. ठीक है, इसके प्राइम फैक्टर्स में हमने इसको, अ, अ, कर लिख लिया। ठीक है, प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में लिखा है तो five into five twenty five, twenty five multiply by three seventy five. तो यहाँ पे थ्री और थ्री ये तो कैंसिल आउट हो गए। ठीक है, फोर का स्क्वायर रूट होता है टू एंड फाइव यहाँ पे इसका पेयर बन रहा है, it means five हमें बाहर मिलेगा। ओके, और ये हमें क्या मिल रहा है, एक रैशनल नंबर मिल रहा है। Okay, so this is a rational number.
नेक्स्ट है 0.5918। यहाँ पे इसको अगर हम डेसिमल, अगर हम डेसिमल हटा करके फ्रैक्शन फॉर्म में लिखेंगे तो 5918 अपॉन यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, 10,000 मिलेगा, ठीक है, अपॉन में 10,000। तो ये हमारा पी अपॉन क्यू के फॉर्म में है, है ना, एंड दोनों ही हमें क्या मिल रहा है, इंटीजर्स मिल रहे हैं। मीन्स हमें ये क्या मिल रहा है, एक रैशनल नंबर मिल रहा है। Okay, so this is a rational number. Eighth part है 1 plus root five minus four plus root five. अब पहले हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 1 प्लस रूट फाइव, क्योंकि माइनस साइन बाहर है तो यहाँ पे जब हम इसको ओपन करेंगे तो minus four minus root five मिलेगा। ओके, तो plus root five minus root five ये दोनों कैंसिल आउट हो गए और यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, 1 माइनस फोर, it means minus three. तो नेगेटिव नंबर जो भी मिलते हैं वो भी क्या होते हैं, रैशनल नंबर ही होते हैं। So this is a rational number. Next है हमारा 10.124, 124 एंड सो ऑन। ठीक है, यहाँ पे जो हमें डेसिमल मिल रहा है वो देखिए नॉन टर्मिनेटिंग तो है, यहाँ पे ये टर्मिनेट नहीं हो रहा है, नॉन टर्मिनेटिंग तो है, बट क्योंकि हमें ये रिपीटिंग मिल रहा है, 124 बार बार रिपीट हो रहा है, it means it can be written as 10.124 बार। तो ये रिपीटिंग है, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग तो है बट रिपीटिंग है, तो ऐसे डेसिमल्स क्या होते हैं, रैशनल नंबर्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे कि this is non terminating repeating decimal, so it is a, it is a rational number. Next में हमें गिवन है 1.0100100001। यहाँ पे ये हमें नॉन टर्मिनेटिंग मिल रहा है बट यहाँ पे हमें रिपीटिंग भी नहीं मिल रहा है। ठीक है, पहले हमें 0 1 मिला, देन हमें डबल ज़ीरो वन मिला, देन हमें ट्रिपल ज़ीरो वन मिला है, फिर आगे हमें 401 मिलेगा, है ना। तो ये हमारा कोई एक पैटर्न चल रहा है बट यहाँ पे रिपीट नहीं हो रहे नंबर्स। ठीक है, so this is a non terminating non repeating है, तो ऐसे डेसिमल्स क्या हो जाते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि this is a irrational number as it is Non terminating non recurring. Okay, non recurring और हम लिख सकते हैं नॉन रिपीटिंग, ठीक है, डेसिमल। ओके, आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। See you in the next video, till then bye bye.